हेलो एवरीवन, आज है 18 जून और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दो IT कंपनियों के बारे में। पहला हैप्पीएस्ट माइंड है। हैप्पीएस्ट माइंड जो है वो एक मिड कैप IT share है और भयंकर गिरावट देखने को मिली है, पूरे IT sector में गिरावट है। और दूसरी कंपनी है HCL technology, large cap IT company है ये, और दोनों के ही प्राइस में बहुत बड़ी गिरावट हमें देखने को मिल रही है। पूरे बाजार में है, पूरा IT sector हाल फिलहाल में गिरावट दिखा रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे इस गिरावट की वजह क्या है और भैया मौके हैं कि नहीं खरीदारी के, वो भी हम यहाँ पे डिस्कस जरूर करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम हैप्पीएस्ट माइंड के साथ। 826 पर आ चुका है, लगातार टूट रहा है। एक महीने में अगर हम देखें तो बारह साढ़े बारह परसेंट की गिरावट ऑलरेडी दिखा चुका है। इस बीच अगर देखें तो तकरीबन नौ सौ नब्बे रुपए से भी ऊपर ट्रेड कर रहा था और एक ही झटके में, वो भी इसी महीने की पहली तारीख को ये नौ सौ नब्बे रुपए का था और टूट के बिखरा जो बिखरा, कहीं पर भी संभलने का मौका नहीं मिला। एक साल में अगर देखें तो पिछले एक साल में हैप्पीएस्ट माइंड में साढ़े नौ प्रतिशत की गिरावट है। अगर हम देखें तो एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस रुपये से टूटकर नीचे आया है, आधा हो चुका है ऑलमोस्ट, ये कह सकते हैं हम यहाँ पर एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस रुपये से टूटकर नीचे आया है। दूसरी ओर अगर मैं इसको एचसीएल से मैं कंपेयर करूं तो पिछले एक साल में एचसीएल टेक्नोलॉजी में ढाई परसेंट की गिरावट है और यहां पर देखिए तो एक हज़ार तीन सौ पचास से टूटकर नीचे आया है। तो जाहिर सी बात है कि जब भी बाजार टूटता है तो उन कंपनी के शेयर में ज़्यादा गिरावट देखने को मिलती है जो मिड कैप स्मॉल कैप होते हैं। और जहां तक अगर देखें तो ये 1500 से 826 पर आया है, गिरावट यहां पर भी है, लेकिन ये 1350 रुपए से टूट कर आया है साढ़े नौ सौ रुपये पर। मतलब गिरावट दोनों ही जगह है, लेकिन कम गिरावट एचसीएल में देखने को मिल रही है। हैप्पीएस्ट माइंड को लेकर अगर हम देखें तो हैप्पीएस्ट माइंड में पिछले तीन सालों में अगर आप देखने की कोशिश करोगे तो तीन सालों में डेफिनेटली बहुत बड़ा ग्रोथ था। हालांकि तीन साल पहले इसका डेटा अवेलेबल नहीं है, 2020 में ही इसका आईपीओ आया था, वो भी कोविड के वक्त में। यहाँ पर आप देखो तो तीन सौ नौ रुपये से इसने बड़ी रफ्तार पकड़ी और जाहिर सी बात है जब इस तरीके का ग्राफ देखने को मिलेगा तो गिरावट भी आपको थोड़ी बहुत देखने को मिलेगी और ये वही देखने को मिल रहा है। यहाँ पर देखें तो मिड कैप शेयर है, 12,300 करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स की अगर हम बात करने जाए तो वॉल्यूम इसके अभी के वक्त में बहुत कम है, साढ़े पाँच लाख के ही वॉल्यूम्स नजर आ रहे हैं, वो लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड दिख नहीं रहे। रेवेन्यू इनका देखें तो मार्च क्वार्टर में 300 करोड़ का था और प्रॉफिट था 52 करोड़ का, जो कि एवरेज है और अच्छा भी नहीं कहूँगा बुरा भी नहीं कहूँगा, ऐसे रिजल्ट्स सभी IT company में देखने को मिले हैं। लेकिन अब सवाल यह है कि क्या आने वाले दौर में ये जो रिजल्ट्स है ये कंटिन्यू रह पाएंगे कि नहीं, क्योंकि गिरावट की जो सबसे बड़ी वजह है वो है यूएस बाजार। यूएस बाजार इन्फ्लेशन से गुजर रहा है, यहाँ पर भैया इंटरेस्ट रेट बढ़ रहे हैं, ऐसे में डेफिनेटली प्रेशर बनेगा बाजार पे और डेफिनेटली जो इंडियन कंपनीज हैं, IT companies हैं, वो जनरली डिपेंडेंट है यूएस क्लाइंट्स के ऊपर, यूएस प्रोजेक्ट के ऊपर वो डिपेंडेंट है। यहाँ पर अगर आप देखो तो हैप्पीएस्ट माइंड में खरीदारी की सलाह थी के आर चौकसी की एक हज़ार तीन सौ रुपये का टारगेट था, लेकिन ये पिछले महीने की इनकी ये आ, सलाह थी, ठीक है। तब से लेकर अब तक बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है। हंड्रेड परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदो, रीज़न क्योंकि भैया बहुत पिटाई हो चुकी है। यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करेंगे तो भैया बिकवाली के ट्रेड्स 2021 में देखने को मिले थे, 22 में कोई देखने को नहीं मिला, लेकिन कंपनी के रेवेन्यू में बहुत बड़ा जंप है। पिछले पाँच सालों में लगातार इनके रेवेन्यू बढ़ रहे हैं। 2022 में सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू है 1033 करोड़, लेकिन अगर आप देखो तो बाकी IT company में भी यही चीज़ देखने को मिली है। सबसे हाईएस्ट रेवेन्यू फाइनेंशियल ईयर 2022 में ही देखने को मिला है, सबसे हाईएस्ट सभी कंपनियों में IT company ज़्यादातर। प्रॉफिट देखें तो बहुत बड़ा प्रॉफिट है, 4 करोड़ था, फिर 73 करोड़, फिर 161 करोड़, अब 186 करोड़। अब चैलेंज इनके सामने ये है कि इसको मैनेज करके रखना है। हैप्पीएस्ट माइंड में अगर हम देखने की कोशिश करें तो भाई साहब जो खरीदारी करने का सही मौका है कि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, लेकिन अभी भी इतनी बड़ी गिरावट के बावजूद भी 65 का इसका पी है, जो सेक्टर पी 24 से ज़्यादा ही है, और 100% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो यहाँ पर। यहाँ पर अगर मैं इसको इसके पीयर्स से कंपेयर करूँ, जिसका जो पी 65 का है, इसके जो कंपटीटर्स है जैसे कि टीसीएस उसका 29 है, उससे कम है, इन्फोसिस 26, एचसीएल 19 का हो चुका है, काफ़ी सस्ता है, विप्रो 18 पे आ चुका है। सबसे ज़्यादा गिरावट अगर आप देखने की कोशिश करो तो विप्रो में देखने को मिली है पिछले कुछ महीनों में। हैप्पीएस्ट माइंड को लेकर मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि मुझे लगता है कि अभी भी थोड़ी और गिरावट की शक्यता है यहाँ पर। रीज़न सिंपल है, मार्केट अभी टूट रहा है, फेड्स ने अपने इंटरेस्ट रेट बढ़ाए हैं, यूएस बाजार अगर परेशानी में रहेंगे तो इंडियन IT company को भैया उसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनियां खराब है, कंपनियां बहुत ही शानदार है, चीज़ें जैसे जैसे रिकवर होती जाएगी डेफिनेटली यहाँ पर भी आपको ग्रोथ देखने को मिलेगा। अभी के लिए हैप्पीएस्ट माइंड खरीदारी करी है, बने रहो, लेकिन जहां तक बात है फ्रेश बाइंग की तो यही कहूँगा कि इंतज़ार करिए, कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बनना ज़रूरी है और वो अभी तक बनता नज़र नहीं आ रहा है। दूसरे में अगर हम बात करें एचसीएल को लेकर तो भैया लार्ज कैप कंपनी है, 2,60,000 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स देख रहे तो 43 लाख के वॉल्यूम्स नज़र आ रहे हैं, अच्छे वॉल्यूम्स कह सकते हो आप इसको। इसके रेवेन्यू भी, इसके भी अगर मैं आपको रेवेन्यू दिखाने की कोशिश करूं तो यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं कि कंपनी भैया पैसा तो इन्होंने भी जम के छापा है। रेवेन्यू 85,000 करोड़ से भी ज़्यादा का है और प्रॉफिट जहां हम देखें तो वो तेरह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट है। तो जाहिर सी बात है अगर आप उसको हैप्पीएस्ट माइंड से कंपेयर करेंगे तो बहुत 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 चीज़ें, मतलब बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आएगा। कि जाहिर सी बात है हैप्पीएस्ट माइंड छोटी कंपनी है, HCL Tech बहुत बड़ी कंपनी है, भले ही शेयर प्राइस दोनों का सेम ट्रेड कर रहा हो ऑलमोस्ट, लेकिन फिर भी कंपनी के साइज में बड़ा डिफरेंस नजर आता है यहाँ पर। एचसीएल को लेकर देखें तो 100% लोग यहाँ पर भी कह रहे हैं खरीदारी करने को। रीजन कि भैया अगर मैं इसके प्राइस को कंपेयर करने की कोशिश करूं तो तीन साल का अगर मैं यहाँ पर ग्राफ डेटा लेता हूं तो पिछले तीन सालों में HCL Tech में 78% का ग्रोथ आया है। देखिए कोविड के वक्त चार सौ रुपये तक टूट गया था, बाद में बढ़िया रफ्तार इसने दिखाई है और अभी दोबारा टूटना शुरू हुआ है और नीचे की तरफ खरीदारी के मौके यहाँ पर बन सकते हैं। इससे पहले अगर आप देखो तो शेयर टूटा था, नौ सौ रुपये तक गया था, बाउंस बैक आया था। तो उम्मीद करते कि भैया नौ सौ रुपये पर सपोर्ट बनना चाहिए, लेकिन अगर वो नहीं बनता है तो यहाँ पर थोड़े और नीचे करेक्शन आपको देखने को मिल सकते हैं HCL Tech में भी। लेकिन शेयर सस्ता हो चुका है, इस बात से इनकार नहीं कर सकते। उन्नीस का पी है इसका, 63% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। चौबीस का सेक्टर पी है, खरीदारी करने का सही मौका भी है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड पे करा है, लॉन्ग टर्म में पैसा बनाकर दिया भी है। अगर मैं डिविडेंड की ही बात करूं यहाँ पर तो आप देख सकते हैं कि एचसीएल ने 2022 में ऑलरेडी दो बार तो डिविडेंड पे कर चुका है, पहले दस रुपये फिर अट्ठारह रुपये, अभी भी तीन चार बार और डिविडेंड पे करेगा ये, जुलाई में भी करेगा, अक्टूबर में भी करेगा। तो ये वो कंपनी है जो साल में आपको कम से कम, कम से कम ये आपको साल में चालीस पैंतालीस का डिविडेंड पे करती है, उससे ज़्यादा ही पे करती होगी। तो अगेन कंपनी डिविडेंड के तौर पर अच्छी डेफिनेटली है और कंपनी ने कई बार बोनसेस भी दिए हैं, तो ये भी अच्छी बात है। और अगेन मैं कहूँगा बेहतरीन कंपनी है, लेकिन बाज़ार ही भैया टूट रहा है और यूएस में ही जब दिक्कत है तो जाहिर सी बात है इनको भी प्रॉब्लम झेलनी पड़ेगी, लेकिन चीज़ें टेम्पररी है। इन्फ्लेशन से पूरी दुनिया अफेक्ट होगी, लेकिन सबसे लास्ट में कोई अफेक्ट होगा तो वो यूएस होगा, ठीक है। तो अगेन भले ही जो चीज़ें, ये जो इन्फ्लेशन सबसे ज़्यादा फैला यूएस की वजह से, क्योंकि भैया उन्होंने सबसे ज़्यादा पैसा प्रिंट करना शुरू किया था, लेकिन याद रखिए कि वो ज़्यादा अफेक्ट नहीं होगा इन सारी चीज़ों से। तो अभी के लिए यही कहूँगा कि HCL Tech खरीदारी के मौके बनेंगे, यहाँ पर नौ सौ रुपये के नीचे शेयर जाता है, खरीदारी के मौके बनेंगे, सस्ता होगा उस लेवल पर और लॉन्ग टर्म में ग्रोथ देखने को मिलेगा डेफिनेटली। अगर हम देखें हाल फिलहाल में तो रेजिग्नेशन जो पढ़ रहे हैं उससे कई आईटी कंपनियां बहुत बड़े बड़े स्टेप्स ले भी रही है। कल ही मैंने इन्फोसिस के ऊपर भी बात करी थी, जहां पर मैंने आपको कहा था कि कंपनी भैया हैवी प्रमोशंस दे रही है अपने एम्प्लॉयज़ को, ईसॉप भी दे रही है। तो एम्प्लॉय को रिटेन करने के लिए भी कंपनियां भैया इनके सैलरी बढ़ा रही है, ईसॉप दे रही है, प्रमोशंस वगैरह दे रही है। तो अगेन यही कहूँगा कि चीज़ें थोड़ी वक्त के लिए परेशान भी वाली हो सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म में मार्केट में ग्रोथ ही देखने को मिलेगा, गिरावट देखने को नहीं मिलेगी। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और HCL Tech और हैप्पीएस्ट माइंड दोनों में से कौन सी कंपनी आपको पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.